आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, फ्रेनुलम लिंग्वी किसे कहते हैं? जीवा की ऊपरी सतह पर पाए जाने वाले अंकुरों का वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रेनुलम या फ्रेनुलम लिंग्वी का। फ्रेनुलम लिंग्वी ये क्या होती है? तो फ्रेनुलम लिंग्वी जो होते हैं ये जीवा के नीचे पाए जाते हैं, ये जीभ के नीचे पाए जाने वाले अंग हैं, जीभ के नीचे पाए जाते हैं और ये जीभ के नीचे पाए जाते हैं और ये झिल्ली युक्त संरचनाएँ होती हैं। तो ये जीभ के नीचे पाए जाने वाली झिल्ली युक्त संरचना होती है और ये जो झिल्ली होती है ये मुड़ी सी होती है, तो मुड़ी हुई झिल्ली युक्त संरचना है। और ये जो फ्रेनुलम लिंग्वी है ये जीभ के नीचे क्यों पाई जाती है? ये जो फ्रेनुलम लिंग्वी है ये वह संरचना है या वह झिल्ली युक्त संरचना है जो जीवा को या जीभ को मुख गुहा से जोड़ते हैं। तो ये वह संरचना है जो जीवा को मुख गुहा से जोड़ने का कार्य करते हैं या मुख गुहा में जीवा को अपने स्थान पर रखने का कार्य करते हैं, क्योंकि जैसा कि हमें पता है जो जीवा होती है वह मुख गुहा में एकदम स्वतंत्र होती है, बस पीछे की तरफ ये जुड़ी होती है, आगे की तरफ या इनके साइड से ये स्वतंत्र ही होती है। तो ये जुड़ी रहे मुख गुहा में या मुख गुहा में ही रहे, ये कार्य किसका होता है? ये कार्य होता है फ्रेनुलम लिंग्वी का, जो जीभ के नीचे पाया जाता है और जबड़ों से या मुख गुहा से जीभ को जोड़ता है। तो ये तो हो गया एक भाग। अब बात करते हैं जीवा या जीभ में पाए जाने वाले अंकुर। तो जीभ हमारी जो होती है इसमें मुख्यतः जो डॉर्सल सरफेस होता है या ऊपरी सतह होती है, तो जीभ की जो ऊपरी सतह होती है उस ऊपरी सतह पर चार प्रकार के अंकुर पाए जाते हैं। ऊपरी सतह पर चार प्रकार के अंकुर पाए जाते हैं। ये अंकुर कौन से होते हैं? ये जो चार प्रकार के अंकुर होते हैं ये होते हैं पहले जिन्हें हम कहते हैं सरकमवैलेट, सरकमवैलेट अंकुर। दूसरे प्रकार के अंकुर जो होते हैं उन्हें कहते हैं फोलिएट अंकुर। तीसरे प्रकार के जो अंकुर होते हैं उन्हें हम कहते हैं फिलीफॉर्म अंकुर।
और जो चौथे प्रकार के अंकुर होते हैं उन्हें हम कहते हैं फंगीफॉर्म अंकुर। तो ये चार प्रकार के अंकुर जो मनुष्य की मुख गुहा में जीभ की ऊपरी सतह पर पाए जाते हैं, इनके क्या स्थान है जीभ में, ये हम जीभ का चित्र बनाकर दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये एक जीभ का चित्र है, ये जीभ का आगे का हिस्सा है और ये पीछे का सिरा है। तो जीभ का जो एकदम पीछे का सिरा होता है, ये वाला भाग, ये भाग जीभ का, इस पे मोटे मोटे अंकुर पाए जाते हैं। इस प्रकार से मोटे मोटे अंकुर पाए जाते हैं। इन अंकुरों को हम कहते हैं सर, ये सरकम वैलेट अंकुर है, सरकम वैलेट अंकुर है। इन्हीं सरकम वैलेट जो अंकुर होते हैं, इनके पास कुछ इस तरह से पत्ती सदृश संरचनाएं भी पाई जाती हैं, जिन्हें कहा जाता है फोलिएट अंकुर। तो ये हो गए फोलिएट अंकुर। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर जीभ के जो किनारे होते हैं, तो यहाँ पर जो जीभ के किनारे होते हैं, इन पर इस प्रकार से मोटे मोटे मशरूम के आकार के, तो ये जो होते हैं ये मशरूम के आकार की संरचनाएं होती हैं। और क्योंकि ये मशरूम के आकार की संरचनाएं हैं, इसी कारण इन्हें कहते हैं फंगी फॉर्म अंकुर। तो इनको कहा जाता है फंगी मतलब फंगस। तो फंगी फॉर्म अंकुर यहाँ पर जीभ के किनारों पर इस प्रकार से पाए जाते हैं, जो कि मशरूम के समान संरचनाएं होती हैं। और पूरी जबान में या पूरी जीभ में बीच में छोटे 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 इस प्रकार से अंकुर पाए जाते हैं, पूरी जबान में पाए जाते हैं और संख्या में सबसे अधिक होते हैं। इन अंकुरों को हम कहते हैं फिलीफॉर्म अंकुर। तो ये कहलाएंगे फिलीफॉर्म अंकुर। तो इस प्रकार से चार प्रकार के अंकुर आपके जीभ में पाए जाते हैं। इनका कार्य क्या होता है? यहाँ पर ये जो सारे अंकुर होते हैं, इनमें फिलीफॉर्म को छोड़कर बाकी जो सारे अंकुर होते हैं, इनका कार्य होता है स्वाद की संवेदनाओं को ग्रहण करना। तो ये स्वाद संवेदनाओं को ग्रहण करने का कार्य करते हैं। हमारे पास जैसा कि पता ही है कि खट्टा, मीठा, नमकीन, कड़वा इस प्रकार के स्वाद होते हैं। तो हमें कैसे पता चलता है कि कोई भी पदार्थ खट्टा है या मीठा है या नमकीन है या कड़वा है? वो इनका, इनके कारण, इन अंकुरों के कारण हमें पता चलता है, क्योंकि ये जो आपके अंकुर होते हैं ये संवेदी होते हैं और ये संवेदनाओं को ग्रहण करते हैं। तो ये संवेदी कोशिकाओं के बने होते हैं और ये स्वाद की संवेदनाओं को ग्रहण करने का कार्य करते हैं। तो इस प्रकार की, इस प्रकार से आपके जीभ में अंकुर पाए जाते हैं। आशा करते हैं आपको प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा।
आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।